आप सभी का स्वागत है Maa Ki Rasoi में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं मूली के पत्तों से सब्ज़ी, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट बनकर के तैयार होती है। और ये सब्ज़ी बहुत ही कम मसालों के साथ बनती है और बहुत ही कम समय में बन कर के तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो इसके लिए सबसे पहले हमने मूली के पत्तों को बारीक बारीक काट लिया है। काटने के बाद अच्छी तरह से धो लिया है। तो धोने के बाद सबसे पहले हम कढ़ाई को गर्म करने रखेंगे और कढ़ाई में अभी हमें कुछ भी नहीं डालना है। ऐसे ही मूली के पत्तों को रख देंगे और इसको ढक करके करीब दो से तीन मिनट तक पकाएँगे। मसाले अभी इसमें हम नहीं डालेंगे क्योंकि पत्ते वाली सब्ज़ियाँ दो से तीन मिनट पकने के बाद कम हो जाती हैं तो इसमें मसालों का अंदाज़ा नहीं पड़ता है। मसाला कम या ज़्यादा हो जाता है तो हम थोड़ा सा पकाने के बाद ही इसमें मसाले डालेंगे। तो देखिए करीब दो से तीन मिनट हो गए हैं और गैस की फ्लेम को हमें बिल्कुल लो रखना है। तो इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और बारीक बारीक काट कर हरी मिर्ची डालेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स करके ढक करके रख देंगे और इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे। तो देखिए हमने अभी ढक करके रख दिया है। और अगर आप लोगों को रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो देखिए अभी सब्ज़ी में थोड़ा सा टाइम है तो इसको ढक करके थोड़ी देर और पकाते हैं। और अगर आप लोगों को लगे कि सब्ज़ी में पानी डालने की ज़रूरत है तो आप पानी डाल सकते हैं। मैंने इसमें पानी नहीं डाला है। अगर आपके ताज़ा पत्ते होंगे तो आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर पत्ते एक दो दिन रखे हुए हैं तो हो सकता है आपको उसमें पानी थोड़ा सा डालना पड़े। तो देखिए अभी सब्ज़ी गल करके तैयार हो गई है तो उसको किसी बर्तन में निकाल लेंगे। और इसी कढ़ाई को आप लोग चाहें तो धो सकते हैं या ऐसे ही दोबारा से रख सकते हैं। तो इसके अंदर हम सरसों का ऑयल डालेंगे। अगर हो सके तो आप लोग सरसों के ऑयल का ही इस्तेमाल कीजिएगा। तो ऑयल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। उसके बाद मैंने इसमें हींग डाली है और लहसुन डाला है। लहसुन थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे जिससे इसका टेस्ट अच्छा आए और इसको अच्छी तरह से भुनने देंगे। तो देखिए अभी लहसुन हमारा भुन गया है। तो इसके बाद जो सब्ज़ी है हमारी वो इसके अंदर डाल देंगे और डालने के बाद भी करीब इसको दो से तीन मिनट तक भूनेंगे। इस सब्ज़ी को हम जितना ज़्यादा भूनेंगे उतना ही अच्छी बनेगी। तो इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रखना है। इसको बिल्कुल पानी सूखने तक अच्छी तरह से भूनना है।
और देखिए, इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे तड़के के अंदर, जिससे कि पूरी सब्ज़ी के अंदर तड़के का टेस्ट आए। और गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखना है। सब्ज़ी को लगातार चलाते हुए भून लेंगे। तो देखिए, मूली के सब पत्तों से कितनी स्वादिष्ट सब्ज़ी बन करके तैयार हुई है। और अगर आप लोग एक बार इस सब्ज़ी को बना लोगे तो हर बार इसी तरीके से आप मूली के पत्तों की सब्ज़ी बनाना चाहोगे। ये इतनी स्वादिष्ट बनती है। तो देखिए, सब्ज़ी हमारी बन करके तैयार है। तो आगे फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।